तो गाइज अब तक का सिनेरियो क्या है ये आप सबको पता चल चुका है। कल देर शाम सीबीएसई ने क्लास 12 का टर्म 1 का रिजल्ट जो है वो अनाउंसमेंट कर दिया। अब इसे आप अनाउंसमेंट बोलोगे या जो बोलोगे वो आप बोल सकते हो, because announcement बोलना मुझे बड़ा अजीब लग रहा है, लेकिन मजबूर है हम लोग, आप हम सब मजबूर हैं। सीबीएसई ने डायरेक्ट जो टर्म 1 का रिजल्ट है क्लास 12 का उसको स्कूलों के पास भेज दिया, जैसा कि उसने किया था क्लास 10 term 1 result के मामले में, ठीक है। और अब वही चीज कर दिया इन्होंने वहां पर, और साफ साफ कह दिया है कि जो भी बच्चे अपना रिजल्ट देखना चाहते हैं वो ऑनलाइन वे में, यानी कि सीबीएसई के इस वेबसाइट पर नहीं देख सकते, उनको अपने स्कूल्स के थ्रू से ही लेना पड़ेगा। और कल देर रात तक जैसा मेरे पास में अपडेट आ रहा था और सुबह से भी अपडेट आ रहा है बच्चों की तरफ से कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को अपना मार्क्स जो है वो पता चल चुका है। स्कूलों ने अपने ग्रुप्स में, व्हाट्सएप ग्रुप्स में या मेल के थ्रू स्टूडेंट्स को मार्क्स फॉरवर्ड किया है, बट स्टिल बहुत सारे बच्चों को नहीं मिला है। खैर गाइस जिनको नहीं मिला है मे बी पॉसिबल कि आज मिल जाए आप लोगों को या फिर कल। लेकिन गाइस इस वक्त term 1 result class 12 को लेकर के सीबीएसई का एक नया ऑफिशियल सर्कुलर आ गया है, जिस सर्कुलर को एक बार आप लोगों को जानना बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। सो ये वीडियो ज्यादा बड़ा तो नहीं होगा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, सो प्लीज वीडियो स्किप नहीं करना है। पहली बार अगर आप हमारे चैनल में आए हो तो do subscribe the channel. मिलते हैं अभी इस सीधे इस वेबसाइट पर, ठीक है। तो यहां पे देखो, यहां पे क्या है, ये सीबीएसई का ऑफिशियल वेबसाइट है। अब आप सीधे जाते हो सीबीएसई ऑफिशियल वेबसाइट के अंदर में जब आप जाते हो तो यहां पे आपको दिख जाता है, देखो ये रहा वो सर्कुलर जो सीबीएसई ने जारी किया है, सर्कुलर रिगार्डिंग परफॉर्मेंस। सीबीएसई ने परफॉर्मेंस शीट कहा है, आपको याद होगा सीबीएसई ने परफॉर्मेंस शीट कहा है इस बार के रिजल्ट को, ना कि रिजल्ट, हालांकि एक ही चीज है। तो यहां पे क्लास 12 को लेकर के term 1 result को लेकर के सीबीएसई ने एक सर्कुलर जारी कर दिया। अब ये सर्कुलर क्या है, जब आप इस पे जाते हो तो मैं आपको बताता हूं कि यहां पे क्या चीज हुआ और क्या चीजें निकल करके आई, ठीक है। तो ये है वो सर्कुलर जो सीबीएसई ने जारी किया है, आप देख सकते हो मैंने इसे काफी बड़ा कर दिया है, ठीक है। मैं इसे थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूं सो that आपको विजिबल हो। अब यहां पे देखिए, कल ये होली के दिन में ये जारी हुआ। बड़ा दुख लगा ये चीज देख करके कि होली में बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर हमारा होली तो बर्बाद हो गया, होली के दिन भी चैन से सीबीएसई ने रहने नहीं दिया। खैर अब यहां पे इस सर्कुलर पे आप जब नजर डालते हो, सब्जेक्ट यहां पे लिखा हुआ है, ये तमाम एफिलिएटेड स्कूल्स को सर्कुलर भेज दिया गया है, स्टूडेंट्स के लिए भी है, performance of the students of class 12 in term 1 exams, ठीक है। सेम टू सेम ये वही है जो कि आपका क्लास 10 को लेकर के निकला था, बट स्टिल क्योंकि क्लास 12 वाले बच्चों का मामला है तो मैं मेजर पॉइंट्स जो है वो आप लोगों को समझाऊंगा, ठीक है। अब जल्दी से चलते हैं ऊपर। यहां पे इनका कहना है कि सर्कुलर नंबर इतना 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 dated July 5, 2021 issued by the CBSE provided for the conduct of board examination for session 2020-21-22 in 2 terms, ये ठीक है।
अब इनका कहना है कि भाई टर्म 1 एग्जाम जो है were conducted as per schedule, performance of the students in term 1 exams being communicated to the schools. देखो साफ साफ सीबीएसई ने कहा कि आपके जो मार्क्स हैं वो ऑनलाइन वे में नहीं आने वाले हैं, वेबसाइट पे नहीं आएगा, आपके स्कूलों को कम्युनिकेट कर दिया गया है, मतलब भेज दिया गया है, ठीक है। The following important information may be noted. Okay, चलो अब हम आगे आते हैं और ऊपर देखते हैं क्या क्या पॉइंट है। यहाँ पे कुछ 15, 16, 17 पॉइंट्स हैं, जैसे कि क्लास 10 के परफॉर्मेंस सर्कुलर में था, सेम टू सेम वैसे ही है। मैं आपको कुछ मोटे तौर पर कुछ इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं यहां पर। The board is informing the schools only about the theory performance of their students. Board सिर्फ थ्योरी पोर्शन का मार्क्स दे रहा है, जैसे कि उसने क्लास 10th में किया था, क्योंकि जो बाद बाकी मार्क्स हैं, जो भी बच्चों के प्रैक्टिकल के मार्क्स हैं या इंटरनल असेसमेंट है, वो स्कूलों के पास ही में है। तो सीबीएसई ने कहा भाई वो हम आपको नहीं देंगे, वो तो आप ही के पास में है, ठीक है। सो देखिए यहां पे लिख भी दिया, hence the performance of the individual student will not be made available on the website, website पे नहीं आएगा रिजल्ट। अब यहां सेकंड पॉइंट देखिए, the information about the performance of student is based on the performance of the students uploaded by the marks. देखो जो मार्क्स स्कूलों के द्वारा दिया गया वो उसके बेसिस पे ये रिजल्ट निकाला गया है। In the subjects where the assessment was not done by the schools, performance based on the scanning of OMR sheet has communicated to the schools. तो यहां पर OMR sheet का स्कैनिंग करके जो रिजल्ट निकला उसको कम्युनिकेट कर दिया गया है स्कूलों को, और उसी के बेसिस पे आपका मार्क्स बना। ओके, अब जल्दी से यहां पर आप आओ, नीचे क्या कह रहा है। ओके, यहां पे पॉइंट नंबर 13 जो है इंपॉर्टेंट है। यहां पे कहा गया कि डिफिकल्टी लेवल, जो बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर फलाना सेट पेपर, एक ही सब्जेक्ट के दो सेट पेपर हैं और उसमें से एक सेट पेपर इजी था, एक सेट पेपर हार्ड था, तो हमारे तो मार्क्स कट गए। तो उसके बारे में सीबीएसई का कहना है कि भाई जो भी ऐसा चीजें पेपर्स हुए जैसे कि स्पेनिश एटसेट्रा और difficulty in some particular set state region, needful action will be taken at the time of preparation of the final results of after term 2 exam. CBSE का कहना है कि भाई अगर आपके साथ में किसी सब्जेक्ट में, किसी स्टेट में ऐसा हुआ, किसी पर्टिकुलर रीजन में ऐसा हुआ, किसी पर्टिकुलर सेट में, किसी क्वेश्चन पेपर में देखो यहां कोई मिस्टेक हुआ है, मतलब जिसमें कि डिफिकल्टी लेवल ऊपर नीचे था, तो वो हम कर देंगे मार्क्स का, लेकिन वो फाइनल एग्जाम के समय करेंगे। ये एक बहुत बड़ा गलत पॉइंट था। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना कि आपको ये सही लग रहा है। अभी हिसाब किताब क्लियर हो जाना चाहिए था, उस वक्त कौन किसको क्या देखेगा, उस वक्त का भी तो नया बखेड़ा होगा ना। ओके, अब हम आते हैं पॉइंट नंबर 4 की तरफ। In case the students miss their exams, यहां तो सीधा सीधा मिसिंग के ऊपर में लिखा है कि भाई अगर आपका किसी भी वजह से आपका एग्जाम पेपर मिस हुआ था, फिर चाहे वो आप स्पोर्ट्स की वजह से मिस हुआ या ओलंपियाड की वजह से या कोविड की वजह से, आप एब्सेंट रहोगे, इसके लिए कुछ नहीं किया जा सकता। और इसके लिए पर्टिकुलर एक सर्कुलर 9 नवंबर को निकाला जा चुका था। ठीक है, जल्दी से आते हैं पॉइंट नंबर 5 की तरफ। तो यहां पे पॉइंट नंबर 5 है only theory performance has been communicated. मैंने पहले ही कहा कि थ्योरी पोर्शन स्कूल्स को भेजा गया है क्योंकि प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट या इंटरनल असेसमेंट के marks is already with the schools. आपके जो इंटरनल असेसमेंट के मार्क्स हैं वो आपके स्कूलों के पास में हैं। ओके, पॉइंट नंबर 6 की तरफ देखिए।
अभी आपको कोई भी पासिंग सर्टिफिकेट या मार्कशीट आपको नहीं मिलेगा, वो एक ही बार मिलेगा आफ्टर the term 2 exam. देखो आफ्टर the term 2 exam, ये था पॉइंट नंबर 6। मैं मोटे तौर पर आप लोग को जल्दी जल्दी पॉइंट बता दे रहा हूं, ठीक है, जहां ज्यादा एक्सप्लेन की जरूरत पड़ेगी मैं आपके साथ जरूर करूंगा। 7 नंबर पॉइंट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत बच्चों का सवाल था वेटेज को लेकर के कि सर वेटेज क्या होने वाला है टर्म 1 टर्म 2 का। तो weightage of term 1 and term 2 will be decided at the time of declaration of term 2 result. अभी सीबीएसई कुछ नहीं कह रही है। अब देखो पहले क्या कहा था 50-50%, अब सीबीएसई कह रही है कि भाई कुछ भी हो सकता है। और यही मैंने कल वीडियो में कहा था, आप लोगों को एक वीडियो दिया था कि भाई टर्म 1 का वेटेज को 30-40% करने की बात चल रही है और term 2 के वेटेज को बढ़ाने की, ठीक है। लेकिन सीबीएसई अभी फिलहाल कुछ नहीं कह रही है, वो बोल रही है कि फाइनल परफॉर्मेंस जो होगा आफ्टर टर्म 2 उस समय हम डिसाइड करेंगे। पॉइंट नंबर 8 को देखिए, okay, candidates will be placed in the essential repeat. अभी कोई फेल पास नहीं है, इन्होंने साफ साफ कहा एसेंशियल रिपीट या कंपार्टमेंट ये सब term 2 के बाद में ही होगा, ठीक है। पॉइंट नंबर 9 पर आते हैं, Exam centre. Yes, this is very much important. मैं आपको इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन ज्यादा करना चाहूंगा। यहां पे देखो, ये पॉइंट नंबर जो 9 है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम सेंटर्स को लेकर के है। Will be allotted afresh in term 2 exams. बहुत सारे यूट्यूबर्स बता रहे हैं, एजुकेटर्स बता रहे हैं कि भाई कुछ नहीं है, जो आपका एग्जाम सेंटर था वो पहले वाला ही रहेगा। यहाँ पे बड़ा कंफ्यूजन है क्योंकि एग्जाम सेंटर वही रहेगा ऐसा सीबीएसई ने नहीं कहा और हो भी नहीं सकता। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। देखो टर्म 1 के वक्त में सीबीएसई ने एक पर्टिकुलर सर्कुलर जारी किया था कि भाई क्योंकि बहुत लोगों की नौकरियां खत्म हो गई, अपने गाँव चले गए, तो एक चांस दिया गया कि आप भले ही दिल्ली में पढ़ते थे, सपोज आप दिल्ली में पढ़ते थे और अब आप बिहार में हो, तो आप बिहार के अपने गांव के अपने बगल में जो भी सीबीएसई एफिलिएटेड स्कूल है वहां पे आप अपना नाम दे सकते हो और वहां पे आपका एग्जाम सेंटर कर दिया जाएगा। लेकिन अब सीबीएसई ये करने के मूड में नहीं है और इसलिए उन्होंने कहा कि फ्रेश अलॉटमेंट होगा एग्जाम सेंटर का। Students will appear only from the exam centres allotted to their school. आपको उसी सेंटर में अलॉट जाना होगा जहां पर आपका स्कूल को एग्जाम सेंटर दिया गया। मतलब अगर आप दिल्ली में पढ़ रहे थे तो आपके दिल्ली के स्कूल को जो भी एग्जाम सेंटर CBSE allot करेगी आपको वहां जाना होगा, वहीं पर आपका एग्जाम होगा। No examination centre will be changed. देखो नो, यहां साफ साफ लिख दिया, no will be change in the term 2 exam. इस बार आपको बदलाव करने का मौका नहीं दिया जाएगा। अब इस नो को लोग गलत सोच रहे हैं, बोल रहे हैं कि नहीं यार वो टर्म 1 था ना इसलिए वो कह रहा है सीबीएसई कि टर्म 1 में जो था उसमें कोई बदलाव नहीं होगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप पॉइंट नंबर 9 को खुद से पढ़ सकते हो डाउनलोड करके, ठीक है। Okay, point number 10 compartment exam के बारे में है, वो कंडक्ट होगा term 2 exam के बाद में, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी इसकी जरूरत भी नहीं है। पॉइंट नंबर 11 है प्राइवेट पत्राचार वाले स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, इस पे भी हम अभी नहीं जा रहे हैं, हम चलते हैं सीधा पॉइंट नंबर सीरियल नंबर 12 की तरफ, ठीक है। ओके, अब यहां पे देखो ये भी एक तरह से इंपॉर्टेंट है, लेकिन सीबीएसई ने कुछ क्लियर कट नहीं कहा। यहां कह रहे हैं कि in all cases wherever problems have been reported in the question paper या मार्किंग स्कीम, हर केयर किया गया है स्कूल बोर्ड के द्वारा of the students has been calculated, recalculated by the board taking into account the revised answer key wherever applicable or awarded marks for dropped questions। मतलब आपके जहां भी मार्क्स क्वेश्चन वाले आंसर की में कुछ प्रॉब्लम था, जो भी चीज था, उसको जो रिकैलकुलेट किया गया है, यहां देखो रिकैलकुलेट लिखा हुआ है, रिकैलकुलेट किया गया है सीबीएसई के द्वारा और बच्चों को मार्क्स अवार्ड कर दिया गया है। लेकिन ऐसा होता हुआ तो नहीं देखा, क्योंकि अभी तक मुझे एक भी बच्चे का मेल या मैसेज नहीं मिला जिसमें उसने कहा कि भाई सर हमारे जस्टिस मिल गया, हमें मार्क्स मिल गया, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। ठीक है, तो अभी हम इस पर कुछ नहीं कह पाएंगे। अब पॉइंट नंबर 13 जो है वो है अनफेयर मीन्स जो भी यूज हुआ उसके ऊपर में, उसके रिगार्डिंग, ठीक है, तो वो सब बाद में अलॉट किया जाएगा, वो सब चेक किया जाएगा। अब पॉइंट नंबर 14 जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग देख लो और समझ लो। पॉइंट नंबर 14 कह रहा है कि अगर आपका कोई भी आपका रिजल्ट में क्लास 12 के रिजल्ट में अगर आपको कोई भी इशू है तो online dispute redressal mechanism for term 1 exam is made available with immediate effect. तुरंत से ये शुरू कर दिया गया। ये ऑनलाइन डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म क्या है? ये है अगर आप अपने मार्क्स से खुश नहीं हो तो आप यहां पे अपील कर सकते हो। ठीक है, क्लास 10 के लिए मैं बता दूं आप लोगों को, क्लास 10 के लिए 26 मार्च लास्ट डेट है अप्लाई करने का, और क्लास 12 के लिए जैसा कि अभी आप देख रहे हो, ठीक है, 31 मार्च रखा गया है, 31 मार्च। इसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जो है क्या है सीबीएसई का, आप किस तरह से डिस्प्यूट के लिए अप्लाई कर सकते हो, तो उस वीडियो को जरूर देख लेना। ठीक है, तो यहां इनका कहना है कि स्टूडेंट्स अपने डिस्प्यूट्स को, जो भी आपके इश्यूज हैं उसको अपने स्कूल्स को भेजेगा और स्कूल से भेजेंगे combined dispute to the CBSE। दिक्कत यहां पे यह है, बहुत सारे बच्चे कंप्लेन कर रहे हैं, अभी तक क्लास 10th का तो शुरू हो चुका है, कि सर हमारे स्कूल वाले एग्री ही नहीं कर रहे हैं लेने के लिए। ये दिक्कत है और इसमें हम एक पर्टिकुलर वीडियो हम बाद में बनाएंगे। ठीक है, सपोर्ट आपको करना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है। ठीक है, लेकिन इनका यह भी कहना है सीबीएसई का, disputes will be decided along with the verification schedule after the declaration of the term 2 result. मतलब अगर आप अपील भी करते हो तो उसका आउटकम अभी नहीं निकलेगा, वो term 2 के वक्त में ही आपको बताया जाएगा। ठीक है, अब आते हैं पॉइंट नंबर 15 की तरफ जो बहुत इंपॉर्टेंट है। Performance of the students of 62 schools has been communicated provisionally and is under scrutiny. अभी 62 स्कूल्स के जो मामले हैं उसको क्रॉस चेक किया जा रहा है। इस चीज के ऊपर में मैं पर्टिकुलर चीज के ऊपर में मैं वीडियो एक अलग से बनाऊंगा क्योंकि ये छोटा मोटा मुद्दा नहीं है। ठीक है, तो गाइज ये था आपका वो परफॉर्मेंस डिटेल्स, एक सर्कुलर जो कि सीबीएसई ने जारी किया और आपको मैंने बताया। हालांकि ये ट्रू कॉपी वही है, बहुत सारी चीजें इसमें वही है जो कि क्लास 10 के वक्त में बनाई गई थी, दिया गया था सीबीएसई के द्वारा, लेकिन फिर भी कुछ पॉइंट चेंज थे तो मैंने आपको बताया। प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। अगर आपने अब तक मुझे कई जगहों पे अगर आपने मुझे फॉलो नहीं कर रखा है तो यार गलत कर रहे हो, जल्दी से करके रखो, because आप जैसे ही करोगे मुझे इन चीज़ों पे फॉलो, मैं आपके साथ में अवेलेबल हो जाऊंगा हर वक्त के लिए। जल्दी से इस चीज़ पे आप मुझे फॉलो कर लो, ठीक है। फॉलो करके रखिए मुझे ट्विटर, टेलीग्राम और इंस्टा पे, ठीक है। साथ ही साथ हमारे ऑफिशियल चैनल फॉर स्टडीज़ को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।